वीडियो में NCRT class 11th के exercise number 1.1 के third number को बताया गया है आप यहाँ देख सकते हैं कि write the flowing set in your roster form roster form में लिखने के लिए कहा जा रहा है जैसे एक set दिया हुआ एक such that x is an integer and x is greater than equal to minus 7 and less than 7 को लिखने के लिए कहा जा रहा है तो यहाँ आप देख सकते हैं तो इसका मतलब यहाँ आप यहाँ आप इसके बारे में लिख लें कि x is greater than greater than equal to equal to minus 3 and x is less than 7 इसका बारे में लिख दिया आप यहाँ लिख सकते हैं क्या हो सकता है आप इसका solution the required integer are क्या हो जाएगा अनि equal to equal to और greater than that means equal to minus 3 हो जाएगा और minus 2 minus 3 से बढ़ है minus 2 फिर minus 1 बढ़ा है फिर 0 हो जाएगा integer के लिए बारे में बात किये जा रहा है इस करण से लिख रहा हूं 1 फिर 2 फिर 3 फिर 5 फिर 5 फिर 5 फिर 6 और 7 नहीं लेंगे क्योंकि हमको यहाँ कहा जा रहा है कि less than 7 होना चाहिए यहाँ मैंने इस भासन को लिख दिया हूं तब यहाँ क्या हो सकता है roster form लिखने का तरीका है in roster form हमेशा roster form को हम लोग कोई set लेते हैं यहाँ यह है तिसलिए यह लिखा और roster form लिखने के लिए बोलता है कि जितना सारा element है उसको एक करकर के लिखिए यह सब कॉमा के साथ लिखिए यह है रॉस्टर फॉर्म का लिखने का तरीका 3,4,5,6 यही होगी आपका एंसर दूसरा नंबर कॉस्चन क्या कहा जा रहा है दूसरा नंबर आप यहाँ देख सकते हैं दूसरा नंबर बोला जा रहा है कि B में एक सच ड़ाट एक्स इस नेचूरल नंबर लेस देन 6 कि वह बताईए कि लेस देन 6 से नेचूरल नंबर कॉन कॉन से होगा उसको रॉस्टर फॉम में लिखना है तो यहाँ मैं पर्स नहीं लिखता हूं डायरेट बनाने परियास करता हूं तो यहाँ लिख सकते हैं कि नेचूरल नंबर लेस देन 6 आर ही है सोलूसन आपका यहां देख सकते हैं 6 का लेस देन क्या होगा तो यहां 1 हो जाएगा 2 हो जाएगा 3 हो जाएगा 4 होगा 5 होगा क्योंकि natural number के बारे में बात किया जा रहा है इसका रान से होगा तब इसे अब roster form में लिखेगा इन roster form में लिखेगा तो इसका answer कैसे होता है यहाँ यहाँ b बराबर लिखेंगे और यहाँ comma हर element को comma के साथ represent करेंगे curly bracket से बंद करेंगे question number 3 का 3 के बारे में चर्चा करते है आप यहाँ देख सकते हैं कि 3 में 3 में क्या बताया गया है कि x such that x is a two digit natural number such that sum of its digit is 8 इसका digit का sum कितना हो चाहिए 8 तो उसमें से कौन ऐसा दो digit है जो जोडने पर दो digit वाला वो 8 आता है तो हम इसको कैसे लिखते हैं देखते हैं आप यहाँ देख सकते हैं कि लिखेंगे कि the required solution है परस्ट आप बुक में देखें देखेंगे the required नमबर आर देखिए लिखने तरीका यहाँ 1 7 सबसे स्मोलेस्ट टू डिजिट इंटिजर नमबर क्या होगा 17 ही होगा ने चुल नमबर बोला जा रहा है तो डैट बींज यहाँ देखिए कि टू डिजिट 17 उसके बाद यहाँ देखिए दो उसके बाद लेंगे 6 यहाँ देखिए जोडने पर 8 आ रहा है फिर 3 और फिर 5 फिर 4 और 4 फिर 2 डिजिट का ही लेना है 5 3 मैंने इबर क्या करा 1 2 3 4 5 और फिर घर रहा हूँ 7 6 5 4 3 फिर 6 2 हो जाएगा 7 अन हो जाएगा 8 0 होगा आप इसे roster form में लिखेंगे therefore in roster form यहाँ क्या है c इसको c ले लेते हैं c बराबर 17,26,35,44,53,62,71,80,80 इस तरह से लिख सकते हैं दूसरा नमबर अब हम लोग देखते हैं कि question number 4 थर्ड का 4 यहाँ देख सकते हैं d बराबर लिया हुए कि x such that x is a prime number which is divisor of divisor of 60 60 का divisor होना चाहिए और वैसा में prime number prime number means होता है कि cable उसका factor 2 ही हो एक एक और एक खुद itself तो हम यहाँ लिख देंगे कि यहां solution direct लिखते हैं आप लिखेंगे divisor divisors of 60 are कौन कौन से divisor लिख लेता हूं तो यहां one हो जाएगा टू हो जाएगा 3 से भी लग जाएगा 4 से भी भागा लग जाएगा 6 से भी लग जाएगा 10 से भी लग जाएगा 12 से भी लग जाएगा 15 से भी लग जाएगा 20 से भी लग जाएगा 30 से ले जाएगा 60 से ले जाएगा यह मेरा divisor था लेकिन question person बोला जा रहा है कि कौन सा होगा प्राइम नंबर इसमें कोन है यहां लिख देंगे कि एममफंग उसमें देम इसमें क्या है प्राइम नंबर कि प्राइम नंबर है कि आर 25 तो यहां दोफिर Online लिख लिजए इन को रॉस्टर फॉर्म तो यहां फोर है ती इसलिए डी लिख देता हूं जोकि डी था पर्स्ट में तो यहां दो थिरी फैप आपका एंसर आई हो गया अब हम लोग देखते हैं कि पर्स्ट नमबर फाइप को कैसे बनाएंगे थर्ड का फाइप थर्ड का फाइप को अब देख सकते हैं अराम से कि फाइप में बोला जा रहा है कि यह लिखा हूआ है कि the state of all letter in the word trigonometric में letter of word को लिखना है रोस्टर फाइप में अब इसे देख लेते हैं जैसे फाइब नमबर जैसे ट्रिग्रोमेट्री इन दा वर्ड ट्रिगोनोमेट्रीक यहां आप देख सकते हैं कि दा लेटर ट्रिगोनोमेट्रीक में क्या हो रहा है रिपीटेड हो रहा है यहां क्या कर देंगे ड्रोपिंग मतलब छोड़ देंगे उसको रॉस्टर फॉर्म में रिपीटिंग नहीं लिखा जाता है dropping the repetition in roster form roster form में लिखना उसको छोड़ देना है तो आप यहाँ E बराबर लिख सकते हैं कि क्या है तो एक बार T लिखेंगे एक एक बार लिखेंगे टिक्रमेटिम जो जो वर्ड आ रहा है उसको एक बार R भी एक बार लिख देंगे I भी लिख देंगे G नहीं डबल हुआ वो भी लिख देंगे N भी लिख देंगे फिर वो डबल आ रहा है तो वो नहीं लिखेंगे फिर M लिखेंगे E नहीं लिखेंगे तो E लिख देंगे फिर T लिख लिख लिए चुके हैं इस करण से नहीं लिखेंगे R भी लिख चुके नहीं लिखेंगे अब उसके बाद Y तो आपका रिक्वाड एंसर यह हो गया अब हम लोग देखते हैं कि Question number 6 3 का 6 यहां आप देख सकते हैं कि 6 में F बराबर The state of all letter in the word Better Better को किस तरह से आप प्रॉस्टर फोर में लिखेंगा तो उसी परकास लिखेंगे in the word इसको solution In the word Better इसमें क्या हो रहा है The letter E and T are repeated E और T क्या हो रहा है Repeated हो रहा है इसलिए हम इसको Drop कर देंगे Dropping the repetition Dropping the repetition इसको क्या कर देंगे छोड़ देंगे और एक एक करके लिख देंगे roster form जैसे आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ F पराबर लिख लें यहाँ देखें B एक बार लिखेंगे E एक बार T दो है इसलिए एक बार लिखेंगे E तो लिख चुके नहीं लिखेंगे उसके बाद आपका answer required answer हो गया आपका बार लिखेंगे